Students very good evening to all of you. कैसे हो आप सभी? तो बहुत ही खुशखबरी हिमाचल प्रदेश के बच्चों के लिए जो बैंक में जाने का सपना देख रहे हैं। HP state cooperative bank की जूनियर क्लरिकल की वैकेंसीज बच्चों टू दो सौ बत्तीस वैकेंसीज आ चुकी हैं। तो जिन बच्चों का जो हिमाचल से बिलोंग करते हैं और जिन बच्चों का सपना है कि हिमाचल में जो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है उसमें सर्व किया जाए, तो उनके लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। पिछले साल आपने देखा होगा कि ऑफिसर की वैकेंसी आई थी, इस बार जूनियर क्लरिकल की वैकेंसी बच्चों दो सौ बत्तीस वैकेंसी है। इसको हम जानेंगे कि क्या वैकेंसी है टोटल, किस तरह से फॉर्म को भरना है और कैसे इसका एग्जाम पैटर्न कैसे होगा और किस तरह से तैयारी शुरू की जाए। ठीक है, तो इसके लिए बच्चों आ, सबसे पहले तो कब से इसका फॉर्म आप भर सकते हैं, तो छः तारीख बच्चों आज से इसका ओपनिंग डेट है सबमिशन की। आप ऑनलाइन फॉर्म को भर सकते हैं वेबसाइट पर जाकर, H P S C B की वेबसाइट आ, आपको सर्च करनी है और वहाँ पर जाके इसको फॉर्म को भरना है। ठीक है, दो सौ बत्तीस वैकेंसी जैसे मैंने आपको बताया, two thirty two vacancy junior clerical की वैकेंसी है। एक सौ अट्ठावन पोस्टें बच्चों डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की हैं और चौहत्तर पोस्ट जो ऑलरेडी स्टेट कोऑपरेटिव में जैसे <clears throat> पी ए सी एस या ओ सी एस जो, जो एग्रीकल्चर क्रेडिट जो सोसाइटीज़ हैं उसमें काम कर रहे हैं ऑलरेडी जो एम्प्लॉयज़, उनके लिए भी चौहत्तर वैकेंसीज उनके लिए हैं। तो टोटल मिलाकर टू थर्टी टू वैकेंसीज बच्चों बनती हैं। ठीक है, तो छः तारीख से इसका फॉर्म शुरू हो गया और इसकी जो लास्ट डेट है बच्चों इकतीस तारीख है। इकतीस से पहले इसको फॉर्म को आपको इकतीस मार्च से पहले पहले इसको भरना होगा। तो <clears throat> जनरल जो ओबीसी या जनरल के जो बच्चे हैं एचपी के, उनके लिए हज़ार रुपये का फॉर्म है। जो एचपी में ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के बच्चे हैं उनके आठ सौ का फॉर्म, एससी एसटी और बाकी अदर कैंडिडेट्स के लिए बच्चों आठ सौ और female candidates of all categories, किसी भी कैटेगरीज की फीमेल हो उनके लिए आठ सौ का फॉर्म रहेगा बच्चों। ठीक है, और जो बाकी स्टेट वाले एचपी का फॉर्म भरना चाहते हैं तो अगर आप जनरल में आते हैं या किसी भी कैटेगरी में आते हैं तो आपको यहाँ पर बच्चों जनरल में ही काउंट किया जाएगा। तो हिमाचल के बाहर के स्टेट्स के बच्चे अगर भरना चाहते हैं इस फॉर्म को तो उनको जनरल में ही काउंट होगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के हों, तो आपको हज़ार रुपये ही पड़ेंगे बच्चों और आपको कम्पीट करना होगा among the general candidates. Okay, तो date of downloading of call letters जब भी सात दिन से uh, सात दिन पहले इसका एग्जामिनेशन से पहले आपके कॉल लेटर्स आ जाएंगे। और <clears throat> अब इकतीस के पाँच छः हफ्ते बाद यानी आ, ये <clears throat> चलेगी बात मिड अप्रैल, मिड मई में, तो मई के आसपास इसका, मिड मई के आसपास इसका फॉर्म इसको हम एग्ज़ाम को आप आ, दे सकेंगे। ठीक है, तो इसमें अभी भी अप्रॉक्सीमेटली अगर आप लगाएं तो मिड मार्च अभी आ, लेकर चलते हैं तो मिड मई में एक एग्ज़ाम होगा, तो दो महीने का टाइम आपको मिलेगा मिलेगा बच्चों। ठीक है, तो टू मंथ्स का टाइम होगा आपको इसके प्रिपरेशन के लिए। तो पहला प्रीलिम्स राउंड है, फिर मेंस राउंड है बच्चों, दो राउंड्स हैं। तो किस तरीके से इसको हम आ, आगे जाके देखेंगे, किस तरीके से क्या क्या सब्जेक्ट्स इसमें आने हैं और किस तरीके से आप इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। और date of declaration of result for online examination about around fifteen days after the conduct of the exam, तो मतलब अराउंड जून के फर्स्ट वीक में बच्चों इसका रिजल्ट भी आ जाएगा।
ओके, <clears throat> तो the category wise, uh, roster breakup of all the vacancies. बच्चों जूनियर जो क्लर्क डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि आपको मैंने बताया एक सौ, अ, one seventy, one fifty eight vacancies हैं, तो उसके लिए बच्चों जनरल में जो वैकेंसीज हैं 54 है, E W S of H P, ये सारी की सारी आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं बच्चों, कौन सी कैटेगरी में आप, अ, अ, फॉल कर रहे हैं उस, उनके लिए सब वैकेंसीज यहाँ पर मेंशन्ड है। ठीक है, तो टोटल 158, एक सौ अट्ठावन वैकेंसीज टोटल हैं बच्चों। ठीक है, आप कैटेगरी देख सकते हैं कौन सी कैटेगरी है आपकी, उसके अकॉर्डिंगली चेक कर सकते हैं बच्चों आप अपनी वैकेंसी को। और जो 74 मैंने बताया जो वैकेंसीज हैं उसमें से 59 जो 59 वैकेंसीज हैं बच्चों वो P A S, P C, P A C S के लिए हैं। ये है एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज़ में जो काम कर रहे हैं बच्चे लोग, ठीक है, उनके लिए एक्सपीरियंस वाले लोगों को यहाँ पर, अ, जो सोसाइटी में ऑलरेडी 5 इयर्स या 7 इयर्स एक्सपीरियंस है बच्चों, उनको यहाँ पर कंसिडर किया जाएगा। जनरल ये, अ, फ्रेश ग्रेजुएट्स के लिए नहीं होगी बच्चों। फ्रेश ग्रेजुएट्स जो हैं वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू ही जाएंगे। तो इसमें आप चेक कर सकते हैं अपनी कैटेगरी वाइज जो भी बच्चे P A C S already job कर रहे हैं, ट्रेंड सेक्रेटरीज हैं, आ, तो वो इसमें चेक कर सकते हैं, उनके लिए 59 वैकेंसीज हैं, अपनी कैटेगरी वाइज देख सकते हैं बच्चों। ठीक है, और <clears throat> 15 वैकेंसीज जो अदर सोसाइटीज़ में, जो एम्प्लॉयज़ ऑफ अदर सोसाइटीज़ जो, आ, इस कैटेगरी को फुलफिल नहीं कर रहे हैं पी ए सी एस को, वो इसमें भर सकते हैं बच्चों। ठीक है, तो ये 15 वैकेंसीज टोटल मिलाकर बच्चों 232 वैकेंसीज टोटल होंगी, including backlog of the respective vacancies. इनका बैकलॉग भी जो पहले, पहले वाली वैकेंसीज नहीं फिल हो पाई थी वो भी इसमें इंक्लूड कर दी गई हैं बच्चों 232 में। ठीक है, तो only bonafide Himachali will be eligible for the post reserved under societies quota. जो सोसाइटीज़ कोटा है बच्चों, जैसे मैंने बताया 59 वैकेंसीज एक और 15 वैकेंसीज, टोटल 74 जो वैकेंसीज हैं उनमें सिर्फ बोनाफाइड हिमाचली ही उसमें एलिजिबल होंगे, बाहर के स्टेट के लोग इसको नहीं भर सकते। बट बाकी जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है उसमें आप बाकी स्टेट्स वाले भर सकते हैं, बट वो सारे के सारे किसी भी और अदर कैटेगरीज वाले इसमें जनरल में काउंट होंगे। तो candidates belong to all reserve category should be bonafide Himachalis only. जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, रिक्रूटमेंट भर रहे हैं और वो रिजर्व कैटेगरी में है तो वो, आ, सिर्फ हिमाचली जो होंगे उन्हीं को रिजर्व कैटेगरी में देखा जाएगा बच्चों। बाहर के जो रिजर्व कैटेगरी वाले बच्चे हैं, मैं दोबारा बता रहा हूँ कि वो उनको जनरल में ही काउंट किया जाएगा। ठीक है, अब जूनियर, अ, क्लरिकल की जो, अ, रिक्वायरमेंट है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, वो है 10+2 with 50% of marks in graduation. Graduation में बच्चों कम से कम 50 नंबर, परसेंट नंबर चाहिए आपको और 10+2 आपकी क्लियर होनी चाहिए। ठीक है, 10+2 में कोई क्राइटेरिया नहीं है, 10+2 जितने भी नंबर से क्लियर हो, आ, ग्रेजुएशन में आपको आपके 50% होने चाहिए। ठीक है, हिमाचल प्रदेश से आपका टेन प्लस टेंथ और टेन प्लस टू होनी चाहिए।
However not apply to bonafide Himachali, ठीक है। अगर आप किसी और स्टेट से हैं और हिमाचल में आप पढ़े हैं टेंथ और टेन प्लस टू, तब आप ये वैकेंसी भर पाएंगे। तो यहाँ पर आप आ, देख सकते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन में। जूनियर क्लर्क जो पी एस सी एस कोटा में है, ten plus two with fifty percent marks और ग्रेजुएशन और above, fifty, fifty percent marks in graduation और अबव, टेन, टेन प्लस टू होने चाहिए और पचास परसेंट नंबर होने चाहिए और फाइव इयर्स का सर्विस होनी चाहिए as secretary as defined in rule number two, ठीक है। तो फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस भी है और फोर्टी फाइव ईयर्स से आपकी एज इसमें कम होनी चाहिए अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो। और ये आपकी क्राइटेरियाज हैं, एक बार आप देख सकते हैं, ठीक है। जो ओ सी एस है, अदर जो uh, आपकी सोसाइटीज़ हैं उसमें वर्क करने हैं तो सेवन इयर्स का आपका सर्विस का होना चाहिए किसी भी कोऑपरेटिव सोसाइटी में, ठीक है। तो आप ये चेक कर सकते हैं, फोर्टी फाइव ईयर्स एज, एज है तो आप एक देख सकते हैं कि आपकी आ, कौन सी क्राइटेरिया में फुलफिल होते हैं, उसके अकॉर्डिंगली आप इस फॉर्म को भर सकते हैं बच्चों। तो इस, आ, इसमें फेज़ वन जो होगा प्रीलिम राउंड, उसमें तीन सेक्शन होंगे, इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग। जैसा पेपर बैंक का नॉर्मली आता है आईबीपीएस का या एसबीआई का, वैसा ही पेपर यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा। हंड्रेड क्वेश्चंस, हंड्रेड मार्क्स, साठ मिनट, बीस बीस मिनट तीनों सब्जेक्ट्स के लिए, और ये बायलैंग्वेज होगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा बच्चों, ठीक है। तो ये फेज़ वन जो पास करेंगे वो फिर फेज़ टू में जाएंगे। Up to ten times of the vacant, vacant, vacant positions will qualify to appear. जैसे आपकी एक सौ अट्ठावन वैकेंसीज हैं, वन फिफ्टी एट, तो दस गुना यानी पंद्रह सौ अस्सी लोगों को इसमें पास कराया जाएगा, यानी इसमें सेकंड राउंड के लिए बुलाया जाएगा। तो जो बच्चे इस फेज़ को पास करेंगे वो ऑनलाइन मेंस का एग्ज़ाम आगे देंगे। और ये सारा जो एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन है बच्चों वो कंडक्ट कराया जा रहा है ibs के थ्रू। तो ibs जैसे अपना ibs के पीओ का या क्लरिकल के एग्जाम लेता है बच्चों, वैसे ही सेम पैटर्न यहाँ पर भी आपको देखने को मिल रहा है और वैसे ही सेम लेवल ऑफ क्वेश्चंस भी कुछ कुछ हद तक काफ़ी वैसा ही होगा। इसमें एक चेंज होता है बच्चों जनरल अवेयरनेस में। ibs में जनरल अवेयरनेस में जो क्वेश्चन आते हैं वो करंट अफेयर्स के और फाइनेंशियल ग्लॉसरी के ऊपर बेस्ड आते हैं। बट यहाँ पर बच्चों इस फाइनेंशियल जीके में बच्चों फाइनेंशियल ग्लॉसरी तो आएगी आएगी, साथ में करंट अफेयर्स भी आएगा, बट इसमें हिमाचल जीके भी पार्ट होगा बच्चों। तो 50 क्वेश्चन जो 25 मार्क्स के हैं आधे घंटे में करने हैं, इसमें हिमाचल जीके का भी पोर्शन होगा। तो रीजनिंग के 50 क्वेश्चन, मैथ्स के 50, इंग्लिश के 50, जीके के 50, टोटल 200 क्वेश्चन का पेपर 100 नंबर का 120 मिनट में करने को बोला जाएगा। तीस तीस मिनट, अब 30 मिनट मैथ्स के लिए और रीजनिंग के लिए थोड़े कम है, बट इंग्लिश और जीके के लिए काफ़ी है, तो आपको इसमें भी स्पीड बनाकर चलना होगा बच्चों, ठीक है। और जो <clears throat> एक्सपीरियंस वाले बच्चों के लिए तो ये आ, सेम पैटर्न है बच्चों, यही एग्ज़ाम होगा, एक एग्ज़ाम जिसमें कि रीजनिंग, मैथ्स, इंग्लिश और जीके आएगा, वही सेम पैटर्न जैसा मेंस का होगा उन्हीं का, उन बच्चों का सिर्फ यही एग्ज़ाम एक एग्ज़ाम होगा।
तो डायरेक्ट वालों के लिए दोनों एग्जाम, फेज, प्रीलिम्स और मेंस, और एक्सपीरियंस वालों के लिए एक अकेला वन एग्जाम, ठीक है। तो इसके बेस के ऊपर out of 50 question of general awareness देखिए बच्चों, 25 question will be from banking including cooperative banking, और 25 क्वेश्चन जो है वो जनरल अवेयरनेस के ऊपर और बाकी हिमाचल जीके के ऊपर, ठीक है। तो 25 क्वेश्चन तो पूरा ओवरऑल बैंकिंग, जिसमें कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ जो होती हैं बच्चों उनका रेफरेंस ज़्यादा होगा, और बाकी कोई 25 क्वेश्चन करंट अफेयर्स और एच पी जी के के होंगे, ठीक है। तो 1.7 times of the vacant position will be called for the appear for the process of verification documents, यानी अगर एक सौ अठावन है तो अप्रॉक्सीमेट 250 के आसपास बच्चों को बुलाया जाएगा यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और क्योंकि कुछ बच्चे इसमें लीव कर देते हैं या किसी और के जगह जगह हो जाता है, तो इसलिए उन्होंने वन पॉइंट सेवन फाइव टाइम्स बच्चों को बुलाया है आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो लास्ट राउंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इसमें इंटरव्यू नहीं होता, जैसे आपको मालूम है क्लरिकल की किसी भी पोस्ट में बच्चों इंटरव्यू नहीं कंडक्ट किया जाता। तो दो ही राउंड का पेपर है, इसके बाद फाइनल सिलेक्शन है बच्चों, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन 10+2 है, 50% मार्क्स चाहिए आपको ग्रेजुएशन में, और टेन प्लस टेंथ लेवल का मैथ्स आएगा, बाकी रीजनिंग आएगी, shall be qualifying in nature, ठीक है। Prelims will be qualifying in nature. तो फाइनल जो मेरिट लिस्ट होगी बच्चों वो सिर्फ और सिर्फ मेंस के ऊपर बेस बनेगी, ठीक है। एंड uh, इसमें बाकी यही मेन जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी है बच्चों, यही इंपॉर्टेंट है आपको। और मेरिट जो होगी बच्चों वो मिनिमम 45% तो हर एक में होने चाहिए, तब आपकी मेरिट बनेगी, ठीक है। तो overall minimum qualifying marks in the online examination will be 45% of the total marks. जैसे 200 का है तो 90 नंबर कम से कम आपको चाहिए होंगे। और आपको ये मालूम है कि दो घंटे का, एक घंटे का पहला राउंड होगा और the duration will be 2 hours I mentioned above, ठीक है। तो अब इसमें पे एंड एमोल्यूमेंट्स छब्बीस हज़ार छः सौ प्लस एडमिशनेबल अलाउंसेज आपको आ, मिलेंगे बच्चों, ठीक है। तो जूनियर क्लरिकल का जो पे स्केल है 19,900 level 2, approximately total emoluments 26,600। तो अच्छा स्टार्टअप के लिए काफ़ी अच्छा सैलरी पैकेज है, तो आप स्टार्ट कर सकते हैं अपना जो कोऑपरेटिव बैंक के साथ जो अपना करियर है वो बना सकते हैं। 18 इयर्स होना चाहिए और 45 इयर्स तक आपकी एज हो सकती है बच्चों। 18 टू 45 काफ़ी अच्छा इसमें एज क्राइटेरिया भी काफ़ी अच्छा है। तो काफ़ी सारे बच्चे जो या जो लोग ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं 40-45 तक भी हैं अगर हैं, हैं तो इसमें एलिजिबल हो, हो पाएंगे बच्चों आप, ठीक है। और इसके फर्दर आगे आपके पास रिलैक्सेशन है एस सी एस टी के लिए 5 इयर्स की और एक्स सर्विसमैन के लिए भी रिलैक्सेशन है बच्चों, ठीक है। तो इसमें आप <clears throat> सारे के सारे क्राइटेरिया जो आपके फुलफिल हो जाएंगे बच्चों आराम से, क्योंकि इसमें ग्रेजुएशन में भी 50% नंबर मांगे, 60% नहीं मांगे, तो आप इसमें चेक कर सकते हैं कौन से क्राइटेरिया आपके अगर फुलफिल होते हैं तो आप भर सकते हैं बच्चों। However age relaxation shall be applicable to only bonafide Himachali candidates, okay. जो रिलैक्सेशन है सिर्फ बोनाफाइड हिमाचली के लिए ही एप्लीकेबल होगी, और जो बाहर के बच्चे अगर इन्होंने स्कूल या कॉलेज अपना यहाँ से हिमाचल से किया है तो वो सारे के सारे जनरल में काउंट होंगे।
तो एग्जामिनेशन सेंटर्स बच्चों ये आपके सात एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं जो यहाँ पर बनेंगे। Shall have to indicate six choices of two within HP and four outside HP, क्योंकि कई बार हिमाचल के अंदर ही एग्जाम कंडक्ट नहीं कराया जा सकता, तो उसके लिए बाहर के ऑप्शन भी आपको देनी होगी बच्चों छः सेंटर्स की, ठीक है। तो ये सेंटर्स हैं जो आप भर सकते हो विद इन वाले, और ये हैं आउटसाइड वाले बच्चों, अम्बाला, जलंधर, मोहाली, पटियाला और आ, न्यू दिल्ली। तो इसमें से चार ये देने हैं और दो उसमें से देने हैं बच्चों, ठीक है। तो ये थी पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बच्चों। अगर आपको ये जो टू मंथ्स है, आपको अगर इसमें प्रिपरेशन की ज़रूरत है और आपको इस इस जॉब के लिए, इस वैकेंसी के लिए बच्चों आप सीरियस हैं, तो आप हमें हमारे IBS के सेंटर्स पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको कोई भी इंक्वायरी हो रिलेटेड टू प्रिपरेशन या रिलेटेड टू एनी इसमें कोई डाउट आ रहा है आपको, तो हमारे जो गिवन कॉन्टैक्ट नंबर हैं वहाँ पर आप कॉन्टैक्ट करके अपने क्वेरीज को सॉल्व कर सकते हैं और आप हमारे सेंटर पे, चंडीगढ़ सेंटर पे या शिमला सेंटर पे विजिट भी कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। So best wishes, gear up for the examination, best wishes for your career and hope जल्द मिलेंगे आपसे फेस टू फेस या फिर ऑनलाइन के थ्रू। आगे नोटिफिकेशन जो आएंगी इसकी, उसके बारे में हम आपको इन्फॉर्मेशन देने ज़रूर पहुंचेंगे बच्चों, ठीक है। Thank you so much, take care and see you, bye bye.